जय हिंद दोस्तों, Doon Academy of Defence में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम दोबारा से एक और आपके लिए क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो कि क्वेश्चन है दो हज़ार बाईस का, दोबारा से अप्रैल का है। और इस क्वेश्चन में अभी तक मैं बात करूं तो काफ़ी लोगों को बड़ा ज़्यादा दिक्कत करी है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो हैं इसको बहुत ही अलग अलग तरीके से निकाल रहे हैं। तो बात करते हैं हम इसको किस तरीके से सॉल्व करना है। मैट्रिक्स का एक क्वेश्चन है, बोला क्या गया है कि आप अगर ए बराबर एक मैट्रिक्स दे रखी हो, then A into adjoint of A की वैल्यू क्या होगी। नल मैट्रिक्स होगी, माइनस आई होगी, प्लस आई होगी या टू आई होगी। आइडेंटिटी मैट्रिक्स आई को बोल रहे हूँ, ठीक है। तो कैसे निकालना होता है इसको, इसको निकालने का तरीका बड़ा आसान होता है। आपको अगर ये वाली क्वेश्चन जो है अगर इसको सॉल्व करना है तो बस आपको मैट्रिक्स की एडजॉइंट की एक प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए। एडजॉइंट की एक प्रॉपर्टी क्या होती है, अगर ए को एडजॉइंट ए से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये डिटर्मिनेंट ऑफ ए मल्टीप्लाई अगर हम करते हैं, ए को एडजॉइंट ए से अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूं तो ये आता है determinant of A into I के बराबर, ठीक है। Determinant of A into I के बराबर आता है। अब इसको कैसे सॉल्व करना है, आपको करना क्या है, अगर इस पूरे की वैल्यू चाहिए तो इसका डिटर्मिनेंट निकालना पड़ेगा आपको, यानी आपको बस ए का डिटर्मिनेंट चाहिए और आपका आंसर निकल जाएगा। तो ए का डिटर्मिनेंट अगर मैं आपसे पूछता हूं कितना होगा तो आप बोलोगे सर बड़ा आसान है, इसको और इसको छोड़ के अगर मैं इसके रिस्पेक्ट में ले रहा हूं, आप इसकी यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी टू साइन थीटा की साइन थीटा से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है, और माइनस का साइन लगा के टू कॉस थीटा की माइनस टू कॉस थीटा से मल्टीप्लाई कर दीजिए। जैसे ही आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बनेगा two sine square theta plus two cos square theta, और इसकी वैल्यू होगी two sine square theta plus cos square theta के बराबर। अगर मैंने इसमें से टू क्या कर लिया, कॉमन ले लिया। जैसे ही कॉमन लिया यहाँ पे एक फॉर्मूला बनेगा sine square theta plus cos square theta, जिसकी वैल्यू होती है वन, तो इसका हो गया टू इंटू वन, यानी टू इसका आंसर हो गया। तो डिटर्मिनेंट ए जो आया वो टू आया। हमारे को निकालना है A into adjoint of A, adjoint of A into A, जो कि होता है determinant of A into I के बराबर। तो ये हो गया टू इंटू आई, यानी टू आई, इसका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो I hope आपको ये मेथड समझ में आया होगा। ये बहुत ही बेसिक फॉर्मूले से हमने जो है इसका आंसर निकाल दिया है। क्वेश्चन दिखने में बहुत बड़ा लग रहा है पर बहुत ही छोटा क्वेश्चन है, ठीक है। तो I hope आपको ये सब कुछ समझ में आया होगा। आगे के सॉल्यूशन के लिए बने रहे हमारे साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।